मैंने मेरी एक पहली वीडियो में बताया था कि मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको रेज्यूम बनाना है। अगर आप जॉब ढूंढ रहे हो, फ्रेशर हो या एक्सपीरियंस हो, जो भी हो, ठीक है, आप जॉब ढूंढ रहे हो, ठीक है, तो सबसे जो मेन फैक्टर आता है वो आता है रेज्यूम पे, क्योंकि रेज्यूम ही डिसाइड करता है कि आप शॉर्टलिस्ट होंगे या नहीं होंगे। क्योंकि जब आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हो तो आप अपना एक रेज्यूम बनाते हो, उस रेज्यूम को आप कंपनी में डालते हो या अपने प्रोफाइल पर रखते हो, ठीक है। तो एचआर उस रेज्यूम के ऊपर ही डिसाइड करता है कि आप उस जॉब के लायक हो या नहीं हो। तो रेज्यूम को एक इम्प्रेसिव, अट्रैक्टिव बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो क्या-क्या पॉइंट्स है, क्या-क्या हमें उसमें डालना है, तो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंडिंग तक पूरा देखें। सबसे पहली बात आती है कि आपका जो रेज्यूम है वो कलर प्रिंट आउट होना चाहिए। ब्लैक एंड वाइट में रेज्यूम मत रखो, ठीक है। ब्लैक एंड वाइट से एक अलग ही चिढ़ होती है, उसको पहले निकालते हैं। तो हमेशा आपका जो रेज्यूम है वो कलरफुल होना चाहिए। सेकंड मेन इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि आपका जो नेम है वो बोल्ड होना चाहिए, एकदम क्लियर कट दिखना चाहिए कि आपका नाम क्या है और उस नाम के नीचे आपका डेजिग्नेशन, यानी कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो या आप क्या हो। या जैसे कि मैं software engineer हूँ तो मेरा नाम आएगा Deepak Jadiwal और नीचे आएगा software engineer, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना, आपका नाम एकदम बोल्ड में लिखना है और उसके नीचे आपका डेसिग्नेशन कि आप क्या हो। फिर नेक्स्ट आता है highlight your skills and project. अगर आपने अभी तक कोई जॉब नहीं की, आप फ्रेशर हो, तो आप कुछ प्रोजेक्ट बनाए होंगे, ठीक है। अगर आप फ्रंट एंड हो तो फ्रंट एंड पे आपने कुछ प्रोजेक्ट बनाए होंगे, अगर आप बैक एंड हो तो आपने बैक एंड में कुछ प्रोजेक्ट्स बनाए होंगे। तो उन प्रोजेक्ट्स को हाईलाइट करो टॉप पे, ठीक है। अगर आपने कुछ, कुछ आता है आपको यहाँ एक्सपीरियंस है, तो जो इम्पोर्टेंट स्किल्स है, जो इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं, उनको टॉप में रखो, क्योंकि जब इंटरव्यूअर आपका रेज्यूम देखे तो सबसे पहले उसी चीज़ पे नज़र पड़े जो आप उनको दिखाना चाहते हो, जो उस कंपनी को चाहिए। नेक्स्ट चीज़ आती है आपकी क्वालिफिकेशन। जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है वो मेंशन करो रेज्यूम के अंदर। अगर आप IT background से नहीं है तो भी आपकी जो भी डिग्री है, आपने बीकॉम किया है, आपने बीएमएस किया है, आपने जो भी किया है, वो मेंशन करो अपने रेज्यूम के अंदर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है मेंशन और कॉन्टैक्ट डिटेल्स। ये बहुत ज़रूरी है, इसी से जो एम्प्लॉयर, जो एचआर है वो आपको कॉन्टैक्ट करेगा। तो मेंशन कर लेना कि आपका जो नंबर है, आपकी जो ईमेल आईडी है वो करेक्ट हो, क्योंकि उसी पे कॉल और ईमेल आएंगे। तो अगर रेज्यूम आपका भर गया है तो it's okay, आपको एक पेज का ही रेज्यूम बनाना है। अगर थोड़ी जगह खाली है तो उसमें आप अपनी हॉबीज़ डाल दो कि आपको क्या पसंद है, आपको बुक रीडिंग पसंद है, आपको फूड कुकिंग पसंद है, ये सब डाल सकते हो। एंड लास्ट में मैं बोलना चाहूँगा कि अवॉइड एक्स्ट्रा कंटेंट। ये जो होता है ना माई स्ट्रेंथ my weakness, तो इसको आप अवॉइड करो, ठीक है। ये कोई नहीं देखता है कि आप क्या स्ट्रेंथ है आपकी, क्या वीकनेस है, It's not matter, ठीक है। मैटर करती है आपकी स्किल्स, आपने क्या प्रोजेक्ट्स बनाए हैं एंड क्वालिफिकेशंस, ठीक है, I T, non I T, it's fine. And fourth चीज़ आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल जिससे आपको एम्प्लॉयर कॉन्टैक्ट करेगा। एंड फिफ्थ चीज़ नॉर्मल हॉबी, जो भी आपकी हॉबी है, ठीक है। तो ये पांच चीज़ें आप अपने रेज्यूम में ज़रूर से ज़रूर डालें। एंड हाँ, एंड एक चीज़ और, आपकी जो प्रोफाइल फ़ोटो है वो भी आप रेज्यूम के अंदर मेंशन करो, क्योंकि कलर प्रिंट आउट आएगा तो आपकी फ़ोटो भी अच्छे से विजिबल रहेगी, ठीक है। तो फ़ोटो के साथ अपना पूरा रेज्यूम आप प्रिपेयर करो। ये वीडियो मैं नाइट को शूट कर रहा हूँ, अभी इलेवन थर्टी हो रहा है, क्योंकि पूरा दिन जॉब में ही निकल जाता है, टाइम ही नहीं मिलता। एक संडे मिलता है, उसमें भी प्लानिंग रहती है कि आज ये बनाऊंगा वो बनाऊंगा, तो वो भी ऐसे ही निकल जाता है। तो कैसे तैसे करके आधा घंटा निकाल के मैं आपके लिए वीडियोस बनाता हूँ, ठीक है। तो बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है जब आप जॉब करते हो ना, तो बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है। आप मतलब पूरा दिन ऐसे ही निकल जाएगा, पता भी नहीं चलेगा आपको। जब जॉब करोगे तो आपको पता चलेगा, ठीक है। तो मैं आपके लिए ऐसा टाइम निकाल के आपको आपके लिए कंटेंट ला रहा हूँ, तो आप भी मुझे थोड़ा सपोर्ट करें, ठीक है। तो इसी तरह के और वीडियोस के लिए आप मुझे कमेंट करो कि आपको क्या चाहिए और क्या डाउट्स हैं आपके, जो भी डाउट्स हो मुझे कमेंट कर दो, तो मैं उन पे भी वीडियोस आपको बना दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.